तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था google play store का नया लेआउट हो गया है, या बोल सकते हैं उसमें अपडेट आने के बाद उसका जो पूरा लेआउट को पूरा चेंज कर दिया गया है। वहां पर आपको कोई ऐप को अपडेट करना हो तो आपको एक अलग से ऑप्शन में जाना पड़ेगा, तब जाके आप उसको अपडेट कर पाएंगे। जिसके बारे में एक मैंने प्रॉपर सी वीडियो बनाई जिसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है दोस्तों। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों, उस वीडियो में लोगों ने मुझसे बहुत कमेंट करके पूछा कि इसमें अगर हमने कोई ऐप को पहले से इंस्टॉल कर लिया हो, उसके बाद डिलीट कर दिया हो, तो उसकी हिस्ट्री कैसे देखें, या बोल सकते हैं कि कुछ लोगों को तो डाउनलोडिंग करने में ही प्रॉब्लम आ रही थी। तो आज की वीडियो में वो जो जितने भी उनकी प्रॉब्लम्स है या डाउट्स है उनको क्लियर करने वाला हूं। तो जैसा मैं वहां पर आपको बताऊंगा कि अगर आपके पास डाउनलोडिंग नहीं हो रही तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपकी डाउनलोडिंग वहां पर चालू हो जाएगी, या अगर आपको देखना हो कि आपने कौन सी ऐप पहले डाउनलोड करके डिलीट कर चुके हो और उस हिस्ट्री को डिलीट भी कैसे करें, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ play store के आपको जो भी आपके डाउट्स हैं उसको क्लियर करने वाला हूँ। सबसे पहला जो दोस्तों लोगों को ये पूछ रहे थे, मुझसे सबसे ज़्यादा पूछा है कि कैसे आप अपनी ऐप हिस्ट्री देखें जो आपने डाउनलोड करके अनइंस्टॉल कर चुके हैं, उन ऐप्स को कहाँ पर देखें और अगर दिखे तो उनको कैसे रिमूव करें। तो आपको सबसे पहले कर लेना है अपने play store को ऑन। जैसे ही आप यहाँ पर play store को ऑन करेंगे तो यहाँ पर जाना है आपको थ्री डॉट्स पे, यहाँ पर सॉरी आपको यहाँ पर जाना है अपने आईडी पे। यहाँ पर जाने के बाद आपको जाना है मैनेज ऐप एंड डिवाइस पे। मैनेज ऐप एंड डिवाइस पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर मैनेज वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा ये मैनेज वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर आप देखेंगे जो आपको दिख रही होगी आपकी पूरी इंस्टॉल ऐप्स आपको यहाँ दिख रही है जो कि आपने यहाँ पर इंस्टॉल करी हुई है। अब अगर आपको देखनी है जो आप अनइंस्टॉल कर चुके हैं तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जो इंस्टॉल लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा जहाँ पर इंस्टॉल लिखा हुआ है आपको वहाँ पर क्लिक करना है। वहाँ पर आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा नॉट इंस्टॉल्ड, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वहाँ पर देखेंगे तो वो वाली ऐप्स आ जाएंगी जो आप इंस्टॉल करके डिलीट कर चुके हो। आपको लग जाएगा पता कि ये वाली ऐप आप डिलीट कर चुके हो इंस्टॉल करके, तो ये ऐप आपको सारी यहाँ पर मिल जाएगी। और जिन ऐप्स को आपको यहाँ से रिमूव करना है हिस्ट्री से, आपको यहाँ पर सबको ऐसे यहाँ से आपको टिक कर लेना है। आपको यहाँ से ऐसे ऐसे करके यहाँ पर अगर डाउनलोड भी करना हो वापस तो यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की तरफ एक आपको डाउनलोड का साइन बना हुआ है। अगर आपको दोबारा डाउनलोड करना है इन ऐप्स को तो वहाँ से कर सकते हैं, और अगर डिलीट करना है हिस्ट्री से तो आपको यहाँ पर जैसे जिनको डिलीट करना है आपको उन सबको सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे वहाँ पर क्रॉस का साइन बना हुआ है, आपको उस क्रॉस वाले साइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपसे पूछेगा रिमूव सिलेक्टेड ऐप। आप यहाँ पर इसकी नरेशन पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है remove app want not appear here but can be install again. आप यहाँ से जो आप यहाँ से ऐप को रिमूव कर रहे हैं यहाँ से हट जाएगी, बट अगर आप इसको दोबारा इंस्टॉल करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। बस यहाँ से रिमूव कर दीजिए और ये रिमूव हो जाएंगी। तो आप जितनी भी आपकी ऐप्स है अगर आप चाहते हैं कि हिस्ट्री में नहीं दिखे तो आप उसको यहाँ से उसको रिमूव कर सकते हैं दोस्तों। बहुत ही शानदार तरीके से आप कर सकते हैं। बस बहुत लोगों के डाउट्स है कि उनको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा था, अब आपकी उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। और बहुत लोगों के डाउट ये थे कि उनके पास डाउनलोडिंग या बोल सकते हैं अपडेट नहीं हो रहे हैं ऐप।
तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, play store को आपको यहाँ पर थोड़ी देर प्रेस करके रखना है। अगर आपके ऐसा ऑप्शन नहीं आ रहा तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना है, सेटिंग में ऐप में जाना है, वहाँ पर आपको google play store ढूंढना है और उसके ऐप, ऐप के इंफॉर्मेशन पे चले जाना है। आपको ऐप इन्फो में जाएंगे, ऐप इन्फो में जाने के बाद ये आपको दिख रहा होगा मैं ऐप इन्फो में आ चुका हूँ। ऐप इन्फो में जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा स्टोरेज का ऑप्शन, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर कहीं और, और कुछ नाम भी हो सकता है, थोड़ा कंफ्यूजिंग आप देख लीजिएगा। स्टोरेज वाले ऑप्शन पे जाना है, यहाँ जाने के बाद आपको करना क्या है, इसको क्लियर डेटा पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आप ओके कर लीजिएगा। ये क्लियर डेटा होने के बाद आपको करना क्या है, वापस जाना है अपने मोबाइल के बैक की तरफ और दोबारा आपको play store को ओपन करना है। तो ओपन करने में थोड़ा टाइम लेगा, अब इसको टाइम दीजिएगा थोड़ा चालू होने में, क्योंकि पूरी तरह से रीसेट हो चुका है। अब ये चालू होगा, अब आपको गाइड भी करने लग जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर आएंगे तो आपको ये पुराने स्टाइल में, पहले पुराने स्टाइल में आया था, अब दोबारा नया स्टाइल में हो गया है। अब, अब जाएंगे अपने आप माई ऐप्स में एंड गेम्स में, तो ये अभी फ़िलहाल पुराने वर्जन पे आ गया है। आप थोड़ी देर इसको वेट करेंगे या थोड़ी देर थोड़े दिन चलाएंगे, उसके बाद ये वापस अपने नए लेटेस्ट वाले फॉर्म में चले जाएगा। जैसे ही आप उसको क्लियर डेटा करने के बाद दोबारा से आप ओपन करेंगे, थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर पहले आपको पुराना वर्जन दिखाएगा और कुछ टाइम बाद वापस वो अपने लेटेस्ट वर्जन पे आ जाएगा जो कि पहले अभी आ चुका था, जिसमें आपको इशू आ रहा था। तो थोड़ा सा आप उसको टाइम देना, वो थोड़ा टाइम लेता है उसको रनिंग में आने के लिए, या बोल सकते हैं नई, नया वर्जन को अपडेट करने के लिए। आप देख रहे होंगे यहाँ पर देख रहे हो कितना टाइम ले रहा है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है। तो सिंपली दोस्तों क्लियर डेटा करने के बाद ये हो चुका है ऑन। आपके बाद जाना है आपको माई ऐप्स में and my apps and device में आपको जाना है, यहाँ पर कोई सी भी जिसको आपको अपडेट करना है तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देंगे तो ये अपडेट होने लग जाएगा, या बोल सकते हैं जो डाउनलोडिंग नहीं हो रही वो आपकी डाउनलोडिंग चालू हो जाएगी। जो पहले पेंडिंग में दिखती थी आपको दिख रहा होगा अभी भी पेंडिंग में दिखा रहा है। थोड़ा सा टाइम देना है यहाँ पर और उसके बाद वो डाउनलोडिंग मोड पर चले जाएगा। ये आप देख सकते हैं दोस्तों डाउनलोडिंग मोड पर चला गया है। जो मैंने आपको प्रोसेस बताई है इस प्रोसेस को आप करेंगे तो आपको 100% वहाँ पर सोल्यूशन मिल जाएगा। सिंपल सी है, आपको कुछ नहीं करना है ज़्यादा, सिंपल क्लियर डेटा करके आप करेंगे तो आप वहाँ से उसका यूज़ कर पाएंगे और आपकी जो भी इंस्टॉलिंग पे प्रॉब्लम आ रही है, अपडेट में प्रॉब्लम आ रही है, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। या कह सकते हैं किसी का बार बार गूगल स्टॉप आ रहा था तो वो भी ये करेगा तो उसको भी सोल्यूशन यहाँ पर मिल जाएगा। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरे वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन पे भी आपको मिल जाएगा। चाहे तो आप वहाँ से मुझे फॉलो या इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों।